Hello everyone, welcome to my channel conceptual genetics and breeding. So आज की अपनी इस वीडियो में हम Chromosome Morphology से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। डिटेल, अ, क्रोमोसोम की जो Morphology है, जो उसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, स्ट्रक्चर है, वो हम पहले ही अपनी एक वीडियो में कवर कर चुके हैं। इस वीडियो में हम कुछ और रिमेनिंग जो टर्म्स हैं जो रिलेटेड हैं Chromosome Morphology से, उनको डिस्कस करेंगे। सो, जो पहली टर्म है वो है हमारी karyotype. सो karyotype क्या होता है? बेसिकली एक डायग्राम होता है जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं किसी भी स्पीशीज़ के, जो जितने भी डाइसोमी क्रोमोसोम नंबर होता है, यानी जो डिप्लॉयड क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट होता है जिसको हम टू एन कहते हैं, जब हम उनको उनकी लेंथ के according, uh, from longest to smallest हम उनको अरेंज करते हैं और ऐसे अरेंज करते हैं कि जो उनकी जो centromere है वो हमारी एक सिंपल लाइन में रहे। उनके लाइन centromere के अकॉर्डिंग उनको हम उनकी लेंथ पे हम उनको अरेंज करते हैं। तो इस डायग्राम को क्या बोलते हैं? karyotype बोलते हैं। तो karyotype में हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे क्रोमोसोम हैं जो लॉन्गेस्ट है उसको लेफ्ट पे प्लेस करेंगे और उनकी लेंथ के घटते हुए क्रम में हम क्रोमोसोम को अरेंज करेंगे और ऐसे अरेंज करेंगे कि जो उनकी centromere है वो एक एक्सिस में एक सीध में रहे। तो इस डायग्राम को क्या बोलते हैं हम? karyotype बोलते हैं। तो karyotype में हमें जो क्रोमोसोम है उसकी Morphology को ध्यान में रखते हुए उसके साइज़ को और जो उसकी पोजीशन है centromere की उसको, उनको सबको रिप्रेजेंट करते हुए हम एक पिक्चर बनाते हैं जितने भी एक स्पीशीज़ के क्रोमोसोम हैं उन सब की, और इसको हम क्या बोलते हैं? karyotype बोलते हैं। और एक karyotype में हम सब कुछ रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे उसकी centromere कहाँ पे है, उसकी क्रोमोसोम की लेंथ कितनी है, अगर कहीं पे सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन है वो भी हम रिप्रेजेंट करते हैं, सैटेलाइट, जो भी बाहर से देखने पे जो हमें क्रोमोसोम में स्ट्रक्चर मिलती है उन सबको हम रिप्रेजेंट करते हैं karyotype में। सो, जो karyotype होता है वो हमारा प्रेजेंट करता है क्रोमोसोम के अरेंजमेंट को on the basis of descending order of size and by keeping their centromere in a straight line. Okay, so karyotype are, what are karyotype? Karyotypes are presented by arranging a chrom-, arranging the chromosomes of a particular species in a descending order of size, keeping their centromere in the straight line. Okay, so इसमें हमने पहले ही बोल दिया कि जो लॉन्गेस्ट क्रोमोसोम है वो कहाँ पे होता है हमारा, वो हमारा लेफ्ट में होता है, जबकि जो स्मॉलेस्ट क्रोमोसोम है जब हम उसको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो वो हमारा, जो राइट साइड है वहाँ पे आ जाएगा। ओके, और जितने भी स्पीशीज़, एक स्पीशीज़ है उसके जितने भी इंडिविजुअल्स हैं सबका karyotype सेम ही होता है, क्योंकि जो क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर है और नंबर ऑफ क्रोमोसोम है वो कांस्टेंट रहेगा डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल्स में एक स्पीशीज़ की। फॉर एग्जांपल जो ह्यूमंस है, ह्यूमंस में कितने होते हैं, 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। तो ये जो 46 क्रोमोसोम है या 23 पेयर है क्रोमोसोम्स के, ये सब में है, और जो साइज़ है, जो शेप है वो सब इंडिविजुअल्स में, सारे ह्यूमंस में उसकी सेम है। तो जो karyotype है वो सभी इंडिविजुअल्स का आइडेंटिकल होता है। ओके, और जो karyotype में जो क्रोमोसोम्स हैं उनको हम नंबरिंग भी देते हैं, रोमन नंबर देते हैं उनको हम। जो हमारा सबसे लॉन्गेस्ट जो क्रोमोसोम है, लार्जेस्ट, जो हमने लेफ्ट में प्लेस किया है उसको फर्स्ट नंबर देते हैं, और जो डिसेंडिंग ऑर्डर में फिर हम उसको नंबर देते हुए चलते हैं। तो ये आपका हो गया karyotype. karyotype क्या है? ये एक रिप्रेजेंटेशन है सारे क्रोमोसोम्स का। ओके, और इसको अरेंज किया जाता है लॉन्गेस्ट क्रोमोसोम को लेफ्ट साइड में रख के, और डिसेंडिंग ऑर्डर जो लेंथ की है उसके अकॉर्डिंग हम अपने क्रोमोसोम्स हैं उनको अरेंज करते हैं। सेकंड जो टर्म है वो है हमारी idiotype. idiotype क्या होता है? बेसिकली जो karyotype है उसमें हम क्या करते हैं, हम जो हमारा डिप्लॉइड क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट है किसी स्पीशीज़ का उसको रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो हर एक क्रोमोसोम है वो क्या होता है, पेयर में होता है। ओके, तो जब हम उसको पेयर में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तब उसको हम क्या बोलते हैं, karyotype बोलते हैं। लेकिन जब हम हर एक क्रोमोसोम पेयर से सिर्फ एक ही क्रोमोसोम को, यानी जो हैप्लोइड क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट है, जो एन क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट है उसको ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं किसी डायग्राम में, उसको हम idiotype बोलते हैं। ओके, तो अंतर सिर्फ इतना ही है कि जो karyotype है उसमें हम क्या करते हैं, उसमें हम जितने भी जो क्रोमोसोम्स नंबर है, two N number of chromosome, यानी कि जो डिप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम्स है उनको रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, लेकिन जो idiotype है उसमें हम जो हैप्लोइड क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट है किसी भी स्पीशीज़ का, यानी जो क्रोमोसोम पेयर है, जैसे फर्स्ट पेयर है उसमें से सिर्फ हम एक ही क्रोमोसोम को रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे ही हम बाकी पेयर्स में से भी एक ही क्रोमोसोम को रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि हम जब हैप्लोइड क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं किसी डायग्राम में, तब उस डायग्राम को क्या बोलते हैं, idiotype बोलते हैं। तो idiotype भी वैसे ही कंस्ट्रक्ट किया जाता है जैसे हम karyotype कंस्ट्रक्ट करते हैं, बस फर्क इतना है कि वहाँ पे हम जो two N number of chromosome है किसी स्पीशीज़ के उनको दिखाते हैं, यानी कि जो डिप्लॉइड सोमेटिक क्रोमोसोम कॉम्प्लीमेंट है उसको दिखाते हैं, जबकि जो idiotype है यहाँ पे हम जो N number of chromosome complement है, यानी कि जो हैप्लोइड क्रोमोसोम सेट है किसी भी स्पीशीज़ का, उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, सो बाकी सारी चीज़ें जो हमने, जो हमारे karyotype में होती हैं, यानी कि हम उसको लेंथ के अकॉर्डिंग अरेंज करते हैं, लॉन्गेस्ट हमारा लेफ्ट साइड में रहता है और जो स्मॉलेस्ट क्रोमोसोम है वो हमारा राइट साइड में रहता है। बाकी सारी चीज़ें हमारी सेम हैं और idiotype भी हमें सारी इन्फॉर्मेशन दे सकता है जो हमें एक karyotype से मिलती हैं। क्यों? बिकॉज जो हमारा पेयर होता है, क्रोमोसोम पेयर होता है, वो जो दो क्रोमोसोम्स है वो दोनों ही सेम होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं। ओके, मतलब कहने का है कि जो शेप है उनकी, जो उसमें जो अगर centromere जहाँ पे प्रेजेंट है वहीं पे दूसरे क्रोमोसोम में प्रेजेंट होगी, जो एक पेयर है उसमें। अगर कोई सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन प्रेजेंट है तो दूसरे क्रोमोसोम में भी प्रेजेंट होगा। कहने का मतलब है कि दोनों ही जो क्रोमोसोम्स हैं, अगर आप देखना चाहें तो यहाँ karyotype में हम देख सकते हैं कि जैसी शेप एक क्रोमोसोम पेयर में फर्स्ट क्रोमोसोम की जो शेप है वही सेकंड क्रोमोसोम की है, एग्जैक्ट शेप दोनों की सेम होती है, जो भी एक होमोलोगस पेयर बोलते हैं इसको। ओके, तो यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन हमें karyotype से मिलती है क्रोमोसोम्स के बारे में किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल के, किसी पर्टिकुलर स्पीशीज़ के, वही इंफॉर्मेशन हमें idiotype से भी मिलती है। सो idiotype क्या है? जो जब हम एक आइडियो डायग्राम में जो मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स हैं ओनली हम जो गैमेटिक क्रोमोसोम नंबर है उसी को रिप्रेजेंट करते हैं, तब उस पिक्चर को क्या बोलते हैं, idiotype बोलते हैं। ओके, सो ये आप देख सकते हैं ये क्या है, एक ह्यूमन karyotype है, मेल, मेल का karyotype कह सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन मेल में क्या होते हैं हमारे, आपको पता है कि जो two N equal to humans में फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम होते हैं, यानी ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं एक तरीके से, और जो ट्वेंटी थर्ड पेयर होता है वो एक्स वाई होता है मेल में, और फीमेल में वो एक्स एक्स होता है। ओके, यानी ट्वेंटी टू ऑटोसोम्स होते हैं। इन सबको ये जो ट्वेंटी टू क्रोमोसोम्स हैं इनको ऑटोसोम्स कहते हैं, जबकि ये एक आपका सेक्स क्रोमोसोम होता है। ये ह्यूमंस की बात कर रहे हैं हम लोग। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये ह्यूमन मेल karyotype है, तो karyotype में हमने जो two N number of chromosomes है उसको रिप्रेजेंट किया है। टू एन इक्वल टू यहाँ पे क्या है, फोर्टी सिक्स है ह्यूमन के केस में, जबकि एन इक्वल टू क्या होता है, ट्वेंटी थ्री होता है। ओके, यानी अगर हम हर एक पेयर से एक एक क्रोमोसोम को हटा दें तो कितने बचेंगे, ट्वेंटी थ्री बचेंगे। तो हमने two N equal to diploid जो क्रोमोसोम सेट है उसको यहाँ पे दिखाया है। आप देख सकते हैं कि इनको centromere के अकॉर्डिंग हमने इनको यहाँ पे अरेंज किया है। ओके, तो थोड़ा बहुत आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, और बाकी हम centromere के हिसाब से ही उसको अरेंज करते हैं। और लेंथ, ये जो क्रोमोसोम है ये सबसे बड़ा है और ये क्रोमोसोम सबसे छोटा है, तो लेंथ के अकॉर्डिंग हमने इसको अरेंज किया है। ये हमारा ह्यूमन karyotype है। ओके, जबकि वैसे तो karyotype में क्या होता है कि लेंथ के अकॉर्डिंग जहाँ पे भी क्रोमोसोम की लेंथ फिट होती है वहीं पे हम उसको प्रेजेंट करते हैं, बट जो सेक्स क्रोमोसोम है जनरली जो हमारा karyotype होता है उसमें हम उसको सबसे लास्ट में रखते हैं, उसकी जो लेंथ है उसको कंसिडर किए बिना। ओके, जो सेक्स क्रोमोसोम है उसको karyotype में हम सबसे लास्ट में प्लेस करते हैं। ओके, ये एक जनरल रिप्रेजेंटेशन है ह्यूमन karyotype का, ह्यूमन मेल karyotype.
ये आप देख सकते हैं कि idiotype है ह्यूमन मेल का। idiotype का क्या मतलब होता है कि हर एक पेयर से सिर्फ एक ही क्रोमोसोम प्रेजेंट है। ओके, तो यहाँ पे आपने देखा कि दोनों एक पेयर में दो दो क्रोमोसोम्स होते हैं तो दोनों ही प्रेजेंट है, यानी यहाँ पे two n equal to forty six chromosomes हमने रिप्रेजेंट किए हैं karyotype में। ओके, जबकि जब आप ये ह्यूमन मेल idiotype देखोगे तो यहाँ पे सिर्फ ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम्स ही हमने प्रेजेंट किए हैं। ये अलग है कि हमने एक्स और वाई दोनों को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है क्योंकि ये एक मेल karyotype है। इसमें क्या होता है, जो सेक्स क्रोमोसोम है वो एक्स और वाई होते हैं, दो होते हैं, तो हमने दोनों को रिप्रेजेंट किया है। अगर ये फीमेल karyotype होता तो हम सिर्फ यहाँ पे एक एक्स क्रोमोसोम को ही रिप्रेजेंट करते, क्योंकि फीमेल में दो आइडेंटिकल एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं। ओके, सो देखिए यहाँ पे हर एक पेयर से हमने सिर्फ एक ही क्रोमोसोम को लिया है, तो इसलिए ये क्या है आपका, ये आपका idiotype है। ओके, अब जो नेक्स्ट टर्म है जो हमारे रिलेटेड है Chromosome Morphology से, वो है हमारा chromatin. ओके, chromatin क्या होता है बेसिकली, ये हम कह सकते हैं कि वो मटेरियल होता है जिससे हमारे जो क्रोमोसोम है वो बने हुए होते हैं। आप देख रहे हैं कि ये क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर है, एक्स शेप क्रोमोसोम है। अगर हम अंदर से देखेंगे तो इसमें एक ये नेट जैसी स्ट्रक्चर हमारी, ये एक उलझा हुआ धागे जैसी स्ट्रक्चर इसके अंदर फिल होती है। और ये जो उलझा हुआ धागा है जैसी स्ट्रक्चर है, ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा chromatin कहलाता है। ओके, तो जो क्रोमोसोम है वो बेसिकली किससे बने होते हैं, chromatin से बने होते हैं। और जो chromatin है वो किससे बना होता है, वो डीएनए, प्रोटीन और आरएनए से मिलकर बना होता है। तो क्रोमोसोम में क्या होता है, chromatin पाया जाता है। आप देख रहे हैं ये जो नेट लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रही है क्रोमोसोम के अंदर, और ये जो नेट लाइक स्ट्रक्चर है ये किस किस से मिलके बनी है, ये डीएनए, प्रोटीन और आरएनए से मिलके बनी है। तो chromatin के तीन पार्ट हो गए आपका, डीएनए, प्रोटीन और आरएनए। ओके, तो कैसे ये स्ट्रक्चर बनी होती है अगर हम इसको देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस इमेज में ये chromatin है। इसमें आप देख रहे हैं ये जो ब्लू कलर के जो आपको राउंड राउंड स्ट्रक्चर दिख रही हैं, ये आपके हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं। तो डीएनए क्या होता है, जो डीएनए का जो थ्रेड होता है लॉन्ग, वो इस हिस्टोन के अराउंड ऐसे आपका कॉइल्ड रहता है। ओके, जो लॉन्ग डीएनए मॉलिक्यूल है इस हिसाब से बहुत ही लंबा डीएनए मॉलिक्यूल होता है एक क्रोमोसोम के अंदर, तो वो क्या करता है, जो हिस्टोन प्रोटीन्स हैं उनके अराउंड ऐसे कॉइल हो जाता है और उसकी लेंथ कम हो जाती है। और ये जो कॉइलिंग के बाद जो स्ट्रक्चर बनती है इसको हम क्या बोलते हैं, chromatin बोलते हैं। और ये जो chromatin है ये कहाँ पे फिल रहता है, ये क्रोमोसोम में रहता है। ओके, तो इस तरीके से जो हमारा chromatin है वो किससे बना होता है, आपने देखा यहाँ पे हिस्टोन प्रोटीन्स है, यहाँ पे डीएनए है और कुछ अमाउंट ऑफ आरएनए यहाँ पे इसी के स्ट्रक्चर के साथ एसोसिएटेड होता है। ओके, तो इस तरीके से ये आपके तीन पार्ट हो गए। जो chromatin है वो तीन चीज़ों से मिलके बना हुआ है, डीएनए, प्रोटीन और आरएनए।
और जो chromatin है वो कहाँ पे रहता है? वो क्रोमोसोम में रहता है। यानी कि जो क्रोमोसोम्स है वो किससे बने होते हैं? chromatin से बने होते हैं और इस chromatin को हम chromatin फाइबर भी कहते हैं। ओके, और जो chromatin होता है बेसिकली दो टाइप का पाया जाता है क्रोमोसोम के अंदर, एक heterochromatin और दूसरा euchromatin. ओके, तो जो जितना भी chromatin प्रेजेंट है एक क्रोमोसोम के अंदर उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, heterochromatin and euchromatin. Okay, so heterochromatin क्या होता है, euchromatin क्या होता है, ये भी हम स्टडी करेंगे। इस इमेज में आप मोर क्लियरली आप देख सकते हो कि ये एक डीएनए मॉलिक्यूल है, लॉन्ग डीएनए मॉलिक्यूल है। अगर हमें इसकी लेंथ को कम करना है तो ये आपका क्या करेगा, जो हिस्टोन प्रोटीन है उसके अराउंड ऐसे कॉइल हो जाएगा और अल्टीमेटली इसकी लेंथ कम हो जाएगी। और ये जो कॉइलिंग है ये आपको कैसी अपीयरेंस देती है, ये beads on a string appearance देती है। यानी कि जैसे एक माला में हम धागे पिरो, एक धागे में जैसे मोती पिरो के माला बना देते हैं वैसा नज़र आता है ये। और फिर ये फर्दर क्या होता है, इसकी और कंडेंसेशन हो जाता है, ये पास पास आके एक दूसरे के आगे पीछे अरेंज होके इस तरीके से आप देख सकते हैं एक और, और छोटी स्ट्रक्चर बना देता है, छोटी पर थिक स्ट्रक्चर। ओके, यानी कि लेंथ कम हो जाएगी और मोटाई इसकी बढ़ जाएगी और ऐसे करके ये हमारा chromatin फाइबर बन जाता है या chromatin बन जाता है। और ये जो chromatin है फिर ये आपका क्रोमोसोम के अंदर कॉइलिंग होके ये अरेंज हो जाता है, आपका जो एक्स शेप क्रोमोसोम की जो स्ट्रक्चर होती है। ओके, इस तरीके से जो chromatin है वो हमारा अरेंज रहता है और क्रोमोसोम को बनाता है। फिर जो हेटर, हमने बोला कि जो chromatin है उसके दो पार्ट हैं, दो तरीके का chromatin पाया जाता है सेल्स में, heterochromatin और euchromatin. तो heterochromatin क्या होता है, क्रोमोसोम का या chromatin का वो रीजन होता है जो कि डीप स्टेनिंग लेता है जब हम उसको स्टेन करते हैं किसी डाई के साथ। सपोज जो क्रोमोसोम्स हैं, हमें पता है कि जो क्रोमोसोम है वो chromatin के बने हुए हैं। जब हम इस क्रोमोसोम को किसी डाई से रंगने की या डाई करने की जब हम कोशिश करेंगे, जनरली बेसिक डाई यूज़ करते हैं, जैसे फ्यूलजन, फ्यूलजन डाई एक डाई है, बेसिक नेचर होता है उसका, हम उससे इसको डाई करते हैं, ठीक है। तो जब हम इसको डाई करते हैं तो क्रोमोसोम का जो जो पार्ट ऐसे डार्क स्टेन ले लेता है, ओके, डार्कली स्टेन नज़र आता है आपको डाई से रंगने के बाद, स्टेन करने के बाद, वो वो रीज़न आपका क्या होता है, heterochromatin होता है। ओके, और जो स्टेनिंग करने पे किसी भी जो बेसिक डाई है, जैसे फ्यूलजन का हमने एग्जाम्पल दिया, उससे डाई करने पे जो रीज़न हमारा ऐसे डार्क नज़र आएगा क्रोमोसोम का, वो रीज़न तो क्या कहलाएगा, heterochromatin कहलाएगा। जबकि जो रीज़न ऐसे लाइट नज़र आता है, लाइट कलर नज़र आता है, वो रीज़न आपका euchromatin कहलाता है। तो heterochromatin के हमारे कुछ वो होते हैं, फीचर्स होते हैं, जैसे ये ज़्यादा कंडेंस्ड फॉर्म है, ओके, यानी क्रोमोसोम में जहाँ पे भी ज़्यादा कंडेंसेशन होता है, जहाँ पे ज़्यादा थिकनेस होती है, वो रीज़न हमारा heterochromatin होता है। और यहाँ पे साइल या तो साइलेंस जीन्स प्रेजेंट होते हैं या तो जीन्स प्रेजेंट ही नहीं होते हैं। यानी हेट्रोक्रोमेटिक रीजन में जो भी हमने अभी देखा कि क्रोमोसोम को हमने स्टेन किया फ्यूलजन डाई से और ये डार्कली स्टेन रीजन हमें नजर आए, यहाँ पे डार्क कलर आ गया क्रोमोसोम के ऊपर। तो ये जो रीजन है, एक तो ये ज़्यादा कंडेंस्ड फॉर्म होती है chromatin की, दूसरा क्या है कि यहाँ पे या तो जीन होते ही नहीं है या तो साइलेंस जीन होते हैं, यानी कि ये जीन पुअर रीजन होता है। ये इसीलिए ये कंडेंस होने की वजह से ये डार्क स्टेन ले लेता है। और जनरली जो centromere के पास का रीजन होता है वो बहुत ज़्यादा heterochromatin रीजन होता है। ओके, सो सेकेंड पार्ट जो है आपका वो क्या है, euchromatin है। euchromatin हमारा वो पार्ट है, हमने अभी बताया कि जो हम जब स्टेनिंग करते हैं क्रोमोसोम की, जो हमारा लाइटली स्टेन रीजन होता है, जैसे ये रीजन हो गया, ये रीजन हो गया, ओके, जो भी हमारा लाइट स्टेन रीजन होता है हमारा, जहाँ पे स्टेनिंग या तो होती ही नहीं है या तो बहुत ही लाइट होती है, वो रीजन हमारा यूक्रोमेटिक रीजन कहलाता है। यूक्रोमेटिक रीजन के भी कुछ फीचर्स हैं, जैसे ये कम कंडेंस्ड होता है, यानी यहाँ पे जो chromatin फाइबर जो बनता है वो बहुत ज़्यादा थिक नहीं होता है, लाइटली कंडेंस्ड होता है, कंडेंसेशन ज़्यादा नहीं होता है वहाँ पे, यानी उसका जो हमारा थिकनेस है, जो उसका एक कॉइलिंग है वो कम होती है। यहाँ पे सारे मोस्टली जीन यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं यूक्रोमेटिक रीजन में, यानी इस रीजन को हम जीन एक्सप्रेशन रीजन भी कह सकते हैं, और ये बहुत ही लाइट स्टेन लेता है। ओके, ये इसके फीचर्स हो गए जो भी हमारा chromatin है। ओके, तो chromatin हमने पढ़ लिया, euchromatin होता है और heterochromatin होता है, दो तरीके का chromatin होता है। आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा ह्यूमन karyotype है, ओके, idiotype है, सॉरी ये ह्यूमन idiotype है। यहाँ पे एक एक ही क्रोमोसोम प्रेजेंट है हर एक पेयर से, आप देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा ये डार्कली स्टेन ब्लैक कलर में जो स्टेन रीजन है, ये देख सकते हैं आप, ये और ये, ठीक है, ये सारा ये रीजन आपका हेट्रोक्रोमेटिक रीजन है, जबकि जो लाइटली स्टेन रीजन दिख रहा है वाइट कलर में, ये आपका यूक्रोमेटिक रीजन है। ओके, तो जब भी स्टेन करते हैं हम बेसिक डाई से क्रोमोसोम्स को, तो क्रोमोसोम्स पे ऐसे ही बैंड आपको नजर आते हैं, डार्क स्टेन ऐसे बैंडिंग जैसी नजर आएगी ये band, dark stain, light stain, dark stain. तो इसको हम क्या कहते हैं, बैंडिंग पैटर्न भी कहते हैं, और इससे हमें पता चलता है कि कहाँ पे हेट्रोक्रोमेटिक रीजन प्रेजेंट है और कहाँ पे यूक्रोमेटिक रीजन प्रेजेंट है क्रोमोसोम के ऊपर। अब जो नेक्स्ट टर्म है वो हमारी क्या है, क्रोमोमियर्स। ये भी इंपॉर्टेंट है। क्रोमोमियर्स क्या होते हैं बेसिकली, ये कोई परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं है क्रोमोसोम के ऊपर। जैसे हमने जब Morphology हमने पढ़ी थी, हमने पढ़ा था कि जो क्रोमोसोम है उसमें टीलोमियर होता है, centromere होता है, ठीक है, प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन, सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन होता है और chromatin से बना होता है, वो सारी परमानेंट स्ट्रक्चर है क्रोमोसोम के ऊपर। ओके, लेकिन जो क्रोमोमियर्स है ये आपकी टेम्पोरेरी स्ट्रक्चर होती हैं और ये हमारी सब में नहीं मिलती।
कुछ जो क्रोमोसोम है, कुछ स्पीशीज़ हैं, उनमें ये पाए जाते हैं और किसी में ये नहीं भी मिलते हैं। तो जो chromomere है बेसिकली जो स्पीशीज़ है जैसे मेज हो गया, एम्फीबिया हो गए, इनके जो क्रोमोसोम हैं ये आपके जो प्रोफेज फर्स्ट स्टेज होती है मियोसिस की, वहाँ पे ये क्या करते हैं, small beads like structure show करते हैं और इन स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, क्रोमोमियर्स कहते हैं। प्रोफेज फर्स्ट क्या है, हमारा जो मियोसिस है वो सेल डिवीजन है, यानी सेल डिवीजन के दौरान जो मियोसिस की प्रोफेज फर्स्ट स्टेज होगी। ओके, अगर हम मियोसिस भी हम डिस्कस करेंगे बाद में डिटेल में, यहाँ पे मैं आपको बता दूं जो मियोसिस है उसकी कुछ स्टेजेस होती है, जैसे prophase first, metaphase first, anaphase first और टीलोफेज फर्स्ट। ओके, सो जो प्रोफेज फर्स्ट है इसकी भी बहुत स्टेजेस हैं, जैसे leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. तो इनमें जो पैकाइटीन स्टेज है, जब मियोसिस होता है, सेल डिवीजन होता है मियोसिस, जब पैकाइटीन स्टेज आती है तब क्या होता है, तब जो क्रोमोजोम्स हैं जैसे मेज हो गया, एम्फीबिया हो गया, इनके जो क्रोमोजोम हैं वो small beads like structure show करते हैं। ऐसा लगता है कि कुछ बीड्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं क्रोमोजोम्स के अंदर, तो इनको क्या कहते हैं, इन स्ट्रक्चर को हम क्रोमोमियर्स कहते हैं। तो मैंने पहले बताया ये परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं है, ये आपकी <clears throat> जनरली कुछ स्पीशीज़ में आपकी पाई जाती हैं और उसमें भी किसी पर्टिकुलर स्टेज पे ही ये मिलती हैं। जैसे हमने बताया मेज और एम्फीबिया में ये जो प्रोफेज फर्स्ट की जो पेकाइटीन स्टेज है उसमें ये आपको देखने को मिलती हैं। तो जो डिफरेंट क्रोमोसोम्स हैं उनमें डिफरेंट पैटर्न्स होते हैं इन क्रोमोमियर्स के, एक ही तरीके के क्रोमोमियर्स हमें सारी स्पीशीज़ में देखने को नहीं मिलते हैं। Okay, so basically different different chromo जो क्रोमोमियर्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट शेप के हो सकते हैं अलग अलग प्लांट्स में या अलग अलग स्पीशीज़ में। लेकिन जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होगा, होमोलोगस पेयर होगा क्रोमोसोम का, उसमें एक ही तरीके के आपको क्रोमोमियर्स देखने को मिलेंगे। बिकॉज हमने बताया कि जो पेयर होता है, क्रोमोसोम पेयर होता है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे जब हमने डिस्कस किया था आपका karyotype, ओके, तो karyotype में आप देख रहे हैं कि ये आपका एक होमोलोगस क्रोमोसोम पेयर है। तो पेयर में जो दोनों क्रोमोसोम है वो बिल्कुल एक जैसे होते हैं, वो आइडेंटिकल होते हैं, एक एक तरीके से हम कह सकते हैं they look like exactly same. तो इनका इनमें जो आपका जो आपके क्रोमोमियर्स बनेंगे वो एक जैसे होंगे, यानी इस क्रोमोसोम पे जो क्रोमोमियर्स बनेंगे और इस क्रोमोसोम पे जो क्रोमोमियर्स बनेंगे वो एग्जैक्टली सेम होंगे। लेकिन जो डिफरेंट डिफरेंट क्रोमोसोम है डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ के, उनमें जो क्रोमोमियर्स होंगे वो आपके डिफरेंट डिफरेंट होंगे, एक एक ही जैसे क्रोम क्रोमोमियर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो हम कह सकते हैं कि जो मान लो एम्फीबिया है और जो मेज़ है उसमें जो क्रोमोमियर्स बनेंगे वो अलग अलग तरीके के बनेंगे, अलग अलग शेप के बनेंगे। ओके, तो they will look like different.
ओके, because uh, जब हमारी ज़्यादा स्टडीज़ नहीं हुई थी तो ये बिलीव किया जाता था, जब ये क्रोमो क्रोमोमियर्स नज़र आए क्रोमोजोम पे तो साइंटिस्ट उन्होंने बिलीव किया कि जो क्रोमोमियर्स हैं हो सकता है ये जीन हो। ओके, यानी एक chromomere में एक जीन प्रेजेंट हो, बट ऐसा नहीं होता है। ये अब हमें पता है कि जीन कहाँ पे होते हैं, जीन तो डीएनए पे प्रेजेंट होते हैं। ओके, तो ये अर्लियर ये माना गया कि जो जीन्स है वो हमारे क्रोमोमियर्स पे हैं। ओके, और जो एक chromomere है वो एक जीन होता है, बट ऐसा हमें पता है कि ये ट्रू नहीं है, ये अर्लियर ये माना गया था। ओके, जब हमने chromomere की स्टडी की, और लेकिन जब फर्दर हमने जीन्स के बारे में स्टडी की तो हमें पता लगा कि जो जीन्स होते हैं वो क्रोमोजोम पे होते हैं, लेकिन वो डीएनए का पार्ट होता है, डीएनए का एक टुकड़ा होता है क्रोमोजोम। और जैसे अगर सपोज ये डीएनए मॉलिक्यूल है तो इस पे जीन ऐसे लगे होते हैं, इसकी जो ये जीन वन हो गया, जीन टू हो गया, इस तरीके से जो जीन्स होते हैं उनका लीनियर अरेंजमेंट होता है। सो, जो chromatin प्रेजेंट होता है हमारा हाईली कंडेंस्ड स्टेट में क्रोमोमियर्स में, ओके, यानी कि हम हमें पता है कि जो क्रोमोसोम है उसके अंदर chromatin फाइबर होता है, और जहाँ पे भी ये chromomere हमें नज़र आते हैं, जैसे ये आपको इसमें बीड्स जैसे नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे जो जो chromatin फाइबर है वो बहुत ही हाईली कंडेंस्ड स्टेज में होता है, यानी थिक स्टेज में होता है। जो chromatin फाइबर है आपने देखा था कि ऐसे करके आपका बना हुआ है थिक स्टेज, जहाँ पे भी ये बहुत ज़्यादा थिक, बहुत ज़्यादा कॉइलिंग हो जाती है, थिक प्रेजेंट होता है, वहाँ पे हमें ऐसे बीड्स जैसा नज़र आता है। ओके, ऐसे जैसे किसी माला में हमने मोती पिरोए हुए हैं, तो इसी तरीके से आपको क्रोमोसोम के अंदर ये क्रोमोमियर्स आपको देखने को मिलते हैं। ओके, सो जो chromomere है उसको हम आइडियोमियर भी कह सकते हैं। ओके, इसका जो दूसरा नाम है वो आइडियोमियर है। एंड ये हमारे कैसे नज़र आते हैं, जैसे हमारे बीड्स या ग्रेन्यूल्स लीनियरली अरेंज हों, इस तरीके से हमें बाहर से देखने पे नज़र आते हैं। यानी कि ये कैसे बनते हैं, ये जब जो chromatin है, जो डीएनए है, वो ज़्यादा एक जगह कॉइल हो जाता है, उसकी कॉइलिंग से ये आपको इस तरीके की अपीयरेंस नज़र आती है। ओके, सो जो chromomere का जो रीज़न है, ये हम क्रोमोमियर्स हम कह सकते हैं कि ये वो रीज़न है chromatin के जो हमारे लोकलाइज्ड कंसंट्रेशन से chromatin फाइबर की कॉम्पैक्ट हो गए हैं। यानी हमने पहले ही बताया कि जो chromatin फाइबर है इस तरीके से वो हिस्टोन प्रोटीन्स के अराउंड डीएनए जब हमारा कॉइल हो जाता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, chromatin फाइबर बोलते हैं। तो इसको ये chromatin फाइबर जब एक जगह बहुत ज़्यादा कंडेंस हो जाता है, थिक हो जाता है, कॉम्पैक्ट हो जाता है, तब ऐसे लोकलाइज्ड रीजन में ये ऐसे कॉम्पैक्शन शो करता है और इसी वजह से हमें ये क्रोमोमियर्स नज़र आते हैं। ओके, सो ये सारी टर्म्स हैं जो हमने डिस्कस की है, ये सब इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो हमारी क्रोमोसोम से रिलेटेड है, क्रोमोसोम की Morphology से रिलेटेड है। सो I hope ये सारी टर्म्स आपको क्लियर है अब। Thank you so much.